दोस्तों मैं आज आपको नीलम की वो खास खूबियां बताऊंगा और बताऊंगा कि परम राज योग कौन कौन सी राशी में नीलम बना सकता है नीलम कौन सी चार वो राशी है जिसको पहनने से परम राज योग बनता है जिसको पहनते ही जीवन में तरकी हो सकती है और नीलम दोस्तों मैं बता दूँ कि सबसे नंबर वन बेस्ट जो नीलम है वो होता है सिलोन माइन्स शिरिलंका का लेकिन सिलोन माइन्स से भी सबसे बड़े लेवल का अगर नीलम की बात करूँ तो कश्मीर माइन्स का जम्मू की हंदुस्तान की जम्मू कश्मीर से सबसे बढ़िया नीलम निकलता है लेकिन वो इतना महेंगा है अगर अच्छा क्वालिटी का बेस्ट क्वालिटी का अगर एक करेट का लेते हैं तो एक करोड रुपे का होता है दुनिया का सबसे महेंगे रतनों में माना जाता है दूसरी बात सिलोन माइन्स में भी हार्डनेस 9 है ग्रेविटी 4 है gravity 4 का hardness 9 का बढ़िया यदि आपको एक नीलम मिल जाता है तो मज़ेदार आपको फाइदा दे सकता है नीलम दो प्रकार के होते हैं एक होता है जल नीलम एक होता है इंदर नीलम जिसके जनम लगन कुंडली में ग्रहों की situations यदि माल लीजिए शनी चंदर एक साथ हैं तो priority रहेगे कि आपको जल नीलम पेंडना चाहिए माल लीजिए शनी शुकर इकठे एक साथ हैं तब भी आपको जल नीलम यानि कि light color का sky color का आसमानी color का नीलम सूट करने के ज़्यादा chances रहेंगे depend on your horoscope आपके ग्रहों में क्या लिखा हुआ है अब इसमें भी एक point है कि जैसे शनी है शनी की माल लीजिए degree जो है किसी की 10 degree से नीचे के शनी है तो उनको शनी का रतन पेंडने के ज़्यादा अच्छा रहेगा या शनी की degree माल लीजिए 20 degree से उपर की degree है तब भी कहीं ने कहीं आपको नीलम की ज़्यादा जरूरत है अब इसमें भी point है कि यदि आपको नीलम पेंडना है तो कुंडली में शनी नीचराशी के तो नहीं है और शनी बैठे कहां पे यदि 12 घर में शनी बैठा है तो बहुत सोच समझ के नीलम पेंडना होगा अब डार्क नीलम जो बिलकुल डार्क कलर का नीलम होगा वो किसको पेंडना होगा अब ये डार्क नीलम है ध्यान से देखिएगा ये डार्क नीलम है अब जो डार्क नीलम है जरूरी नहीं कि डार्क नीलम सिलोन माइन्स का हो डार्क नीलम बैंकोंक का सबसे ज़्यादा आता है बैंकोंक का जो नीलम है बेडा गरक करने वाला नीलम होता है सबसे ज़्यादा अगर आपकी जिंदगी में नुकसान देगा तो बैंकोंक का नीलम होगा ऐसे ही कलर का होगा दिखाता हूँ आपको यह बैंक को कलर का नीलम है ठीक है ध्यान से देखिए बैंक को नीलम की जो ग्रेविटी है जो हाड़नेस है जो कलर है वो कहीं ने कहीं आपको कृत्रम तरीके से त्यार किया गए नैचुरल नहीं होता बैंक को नीलम का जो प् बहुत बढ़ी टेक्नोलीजी के दोरा बना आ जाता है, उस पे एक गास उसके अंदर भरी जाती है, उसके अंदर बरा जाता है, रतन को पूरा गरम करते हैं, और गरम करके ओपर से ऐड़क्र छोडते हैं, तो जैसे ही गरम स्टोन घर Griff कर लेते हैं, तो वो उस डूर को नहीं पफफर दो और मारी मोन और कशमीर नंबर टू सबसे बेस्ट क्शमीर को याद रहते हैं पश्मीर अवेलेबल ही नहीं है, माइन्स बंद है भारत पाकिस्तान का आपको पता है जगड़ा किस लेवल पर चल रहे है तो इसमें भी राज की बात है, जादा बता नहीं सकते हैं हम कुछ बाते हैं, तो पॉइंट कहा है कि आपको सबसे जो बेस्ट है वो है आपके लिए सिलोन माइन्स यानि शिरलंका माइन्स का, शिरलंका माइन्स का यदि आपको दो टाइप के निलम आते हैं, एक आता है डार्क कलर, एक आता है लाइट कलर, तो अब आपने चूज करना है कि आपकी कुंडली के अकोर्डिंग, डार्क वाला सूट करेगा या लाइट कलर, य जल के जैसा दिखाई देने वाला स्काई कलर यानि आसमानी कलर के जैसा दिखने वाला ठीक है समझ आया तो इस नीलम को कौन-कौन पहनेंगे जिनकी कुंडली में चंदरमा शुक्र शनी के साथ बैठे हो या शनी की पूर्ण दृष्टी पढ़ रही हो और जिसकी वज़े से यह गए प्रभावित हो तो आपको जल नीलम जैसे स्ट्रेस लेवल एंजाइटी जादा जो फील करते हैं उनको ज्यादा तर लाइट कलर के नीलम सूट करते हैं क्योंकि लाइट कलर आपको हो सकता है वैसे अच्छा ना लगे आपको लगे कि जी मुझे तो डार्क पसंद है आपको वाइट देखती खुशी मिलती जैसे मैंने भी वाइट शर्ट पहनी है आपको वाइट शर्ट एक अच्छा फील दे रहे हैं वाइट कलर आपको एक अट्रेक्शन देखता है मान लीजिए आपको साफ सफाई का बहुत ज्यादा कीड़ा है कि मुझे तो स जब्वाई इतनी चाहिए कि नीट अन्ड क्लीन ज錢 जैसे आप डबल बैट पैड़ पे चाहते है तो आपको चद्वर एकदम कशी हुई चाहिए एकदम होटल के स्टााईल में एकदम साप सुत्री चाहिए नीट एड़ क्लीन द ज्यादा चाहिए आप उफिस में जाते है तो आपकी जो टेबल ऑफिस का एकदम नीट एंड क्लीन चाहिए, बिखरा बिखरा जोते चपल कुछ नहीं चाहिए, साफ सुत्रा सिस्टमेटिकली अगर चीज़ें चाहिए, अगर ऐसा आपका नेचर है, तो इस बात के ज्यादा तर चांसेज है कि आपको नीलम सूट और किसको चल रही है, तो इन लोगों को भी नीलम सूट कर सकता है, ज्यादा तर चांसेज हैं, लेकिन आप अपना होरोस्कोप जरूर स्टडी कराएं, तभी आपको पता चलेगा कि नीलम सूट करेगा कि नहीं करेगा, अब मैं इसके बारें बताता हूँ, परम राज परम राज योग देता है नीलम मकर राशी में और कुंब राशी में, तो कुंब राशी और मकर राशी दोनों शनी की खुद की राशियां हैं, और जो ब्रिशब राशी और तुला राशी है, वो शुक्र स्वामी होता है, तो शनी के मित्र की राशी है, तो यहाँ पर परम नीचराशी के तो नहीं है, शनी बारवे घर में तो नहीं बैठे हुए, शनी छटे या आठवे में तो नहीं बैठे हुए, क्योंकि शनी जिस घर में बैठता उस भाव की वृद्धी करता है, अच्छा इसमें भी एक चोटा सा पॉइंट है, नीलम आपको कैसे सूट कर सकता है, मान लीजे नीलम सूट करता है, आपने नीलम बाजवे बांदा, आपने टेस्ट किया, आपको किसे ने कहा जी बाजवे बांद के टेस्ट करना है, मेरा गडित ये कहता है कि नीलम आपकी कुंडली बोलती है, तो सूट करेगा, मतलब करेगा, कुंडली बोलती नहीं बो आपकी बारिकियों से, आपके symptom match कर सकता हो, वो astrologer आपको guide और बहुत सारे कुछ छुपेवे रहस्य हैं, क्योंकि मैं सारी बातें आपको अभी नहीं बता सकता इस platform पे, कुछ personal relationship में कुछ चीजें ऐसी होती हैं, अगर वो nature आपका है, तब भी आपको नीलम सूट कर सकता है, क दस बातें पूछता हूँ, कि क्या भाई आपके साथ ये चीजें होती हैं, तो आप नीलम पहनिए, आपको competition की त्यारी कर रहे हैं, IS की त्यारी कर रहे हैं, आपको लगता है कि मुझे यहां आगे बढ़ना ही बढ़ना है, तब भी आप नीलम पहन सकते हैं, especially जो IS की त्या गाड़ लाइन का काम करते हैं, जिनकी गाड़ियों की एजन्सियां हैं, लोहे का काम है, कैमिकल का काम है, शराब का बिजनस है, शराब की ठेकेदारी है, इस प्रकार के जितने शनी संबंदी व्यक्ती है, उनको भी नीलम अपने जीवन में एक बार जरूर पहनना चाहिए दोस्तो नीलम के हजार फाइदे हैं कुछ लोग क्या करते हैं नराइन जी मैंने नीली पहन ली नीली ठीक है, हो सकता है आपकी बोड़ी में सूट कर गई हो आपको अच्छा रेजल्ट भी दे सकती है कोई बड़ी बात नहीं लेकिन जो काम नीलम ने करना है वो और कोई नहीं कर सकता लेकिन एक बात हमेशा याद रखेगा नीलम कभी अकेले ज़्यादा काम नहीं करता नीलम को सुपोर्ट चाहिए नीलम कहता है कि मुझे किसी ने किसी का सहरा चाहिए तो नीलम हमेशा आपको गुमेद, मुंगा, मोती, मानिक कुछ भी हो सकता है लेकिन एक बात याद रखेगा है वो उसका मित्र रतन होना चाहिए जैसे कि शनी का अगर नीलम आपने पहनना है तो आपको मुंगा रतन शत्रू है तो मुंगा नहीं पहन सकते मानिक रतन है जैस आपका कैट साई हो सकता है वो हैसनेट गारनेट हो सकता है वो एमरेल्ड हो सकता है वो उपरतन भी कोई हो सकता है यलो सफायर भी हो सकता है तो कहीं ने कहीं अधिमित्र तो कोई ने कोई ऐसा एक सुपोर्टिव जैमस्टोन साथ होना चाहिए जनरली मैं प्रेफर करता हू नीलम के साथ में छोटे छोटे दो या चार या छे या आठ आप डाइमन लगवा लिजिए नीलम की उसी अंगुठी में चारों तरफ और नीलम आपकी कुंडली के अकोडिंग पंचदातू, आपकी कुंडली के अकोडिंग सिल्वर या आपकी कुंडली और आपके वर्क के गोल्ड में या प्लेटिनम में बनाई जाती है, ना कि आप पंच धातू में ही पहनेंगे, ना कि आप उसे गोल्ड में ही बनाके पहनेंगे, अपनी मनमर्जी से आप नहीं पहन सकते, एक्सपोर्ट की राय में जाके ही नीलम की धातू और नीलम का वजन आपको फाइनल करना चाहिए अच्छा कुछ लोग क्या करते हैं के कुछ लोग क्या करते हैं नीलं को अपनी बॉड़ी के वेट के साथ देखते हैं मैं भी पहले ऐसा बोलता होता था कभी किसी टाइम में कि आपकी बॉड़ी का वजन अगर 80 किलो यह तो आप आठ रत्ती पहननो आपका एक कुट आप 10 रत्ती पहनो, 10% वजन के अकोडिंग प्लान कराते थी। लेकिन दोस्तों यह फॉर्मूला जब रिसर्च आई है तो रिसर्च जो फाइनल रिसर्च जो मेरी इस पर आई है, जो मैंने अपनी रिसर्च की, कि बोडी का वेट तो कम हो जाता है, बोडी का वेट तो आपक कि हाइट और आपकी परस्नेल्टी का वेट को तोड़ दिया, आपने वेट पेट का उप्रेशन ऐसा कुछ कराया कि आपका वेट बिल्कुल विक हो गया तो अगर किसी भी कंडिशन में बोडी का वेट कम हो जाएगा या खुद कर लेंगे, या आप कंट्री चेंज करते है तो एन्वार्मेंट की वज़े से कम या ज्यादा हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे, आपने जब नीलम पहना तब आपका वेट था 50 kg और आप करते करते चलते चलते आप परगर भीचा खा खा के कोल्डरिंग पी पी के आपने वेट बढ़ा लिया अपना 70 kg तो स्टोन की जो रतन का जो सिस्टम वो तो चेंज होगे आपके अकोर्डिंग तो यह फॉर्मूला गलत है या आपको बिलकुल इस फॉर्मूले पर अभी नहीं जाना अभी रिसर्च यह कहते है कि आपको बोडी के वेट के अकोर्डिंग नहीं पहना आप ये कुंडली में ग्रहों की दिगरी देखनी है क्या वो पांच डिगरी का है जीरो डिगरी का है या ट्वंटी नइन डिगरी पर बुड़ा हो चुका है तो according to degree आप स्टोन पहनेंगे नीलम दोस्तों बस आप एक बार जीवने पहनी है शनी देव कल्यूग में सबसे फास्ट फास्ट रिजल्ट देने वाले हैं गुरहों में शनीदेव और देवताओं में हनुमान जी महराज और खाटू शाम जी ये कल्यू के फास्ट रिजल्ट देने वाले देवता हैं तो दोस्तों कहीं ने कहीं आपको नीलम का मेने जोग मुझ बताया आप इसको रिपीट कीजिए वीडियो को बार-बार स समझिए फिर आप मेरी अपॉइटमेंट लीजिए अपॉइटमेंट लेकर आप मुझे कॉल कीजिए मेरे से बात कीजिए जो प्रसीजर आपको फोलो करना पड़ेगा फीस भी लगेगी सारा सब कुछ होगा लेकिन फ्री में या कुछ नहीं है लेकिन हां अगर आप मजब लेकर क्या हाजिर होंगा आगया दीजिए नमो नराएंजी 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 नराएंजी